बेमौसम बारिश की वजह से बर्बाद हुई धान फसल अभी तक प्रशासन द्वारा संज्ञान नहीं लेने से किसानों को सरकार की ओर से आर्थिक सहायता का लाभ नहीं मिलने तथा समय रहते बर्बाद हुए धान फसल का पंचनामा अभी तक नहीं किए जाने से किसानों में सरकार के खिलाफ नाराजगी जाहिर करते हुए बुधवार को कांग्रेस नेता संघ किसानों ने तहसील कार्यालय पर मोर्चा निकालकर रोष प्रकट किया।
वहीं सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर जल्द से जल्द पीड़ित किसानों को सरकार की ओर से आर्थिक सहायता देने की मांग इस अवसर पर की गई। जबकि पिछले दिनों हुई बारिश की वजह से छोटे बड़े किसानों के खेत में धान फसल पूरी तरह से बर्बाद हुई थी, जिसका स्थानीय प्रशासन ने समय रहते पंचनामा करना जरूरी था, पर स्थानीय प्रशासन द्वारा इस ओर अनदेखी कर किसानों को मुआवजा नहीं मिल सका, ना ही सर्वे किया गया, जिसका विरोध किसानों ने प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर विरोध दर्शाया। जिला परिषद भूतपूर्व अध्यक्ष रश्मि बर्वे ने अधिकारियों की जमकर खिंचाई करते हुए कहा कि अगर सोमवार तक पीड़ित किसानों की बर्बादी फसल का पंचनामा नहीं किया गया तो सोमवार को तहसील कार्यालय को ताला लगाकर किसान विरोध करेंगे, इस तरह की चेतावनी दी गई। इस अवसर पर पारशिवनी तहसीलदार को ज्ञापन देकर जल्द से जल्द बर्बाद हुई फसल का पंचनामा किया जाए, किसानों को आर्थिक सहायता दी जाए, इस तरह की मांग किसानों द्वारा की गई। इस अवसर पर कांग्रेस नेता श्रीधर झाड़े, रश्मि बर्वे, जिला परिषद शिक्षण सभापति प्रेम कुसुम्बे, कृषि उत्पन्न बाजार समिति सभापति अशोक चिखले, दीपक वर्मा, पूर्व पंचायत समिति सभापति मीना कावड़े, दीपक भोयर, राजूभाऊ ठाकुर, इंद्रपाल गोरले संग कांग्रेस कार्यकर्ता, स्थानीय किसान बड़ी मात्रा में उपस्थित थे। पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।